हैं आप लोग इतना दिन निकल आता है पाँच बजे सुबह। देखिए बहुत ठंडा मौसम है। यहाँ पर गाय वगैरह खड़ी है। सभी मैं लगाऊँगी बाहर झाड़ू गेट के यहाँ पर और रन डालूँगी। ये देखिए।
सो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग आप सभी को। सो आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे और हम भी ठीक है। सो अभी मैं लगा लेती हूँ गेट के बाहर झाड़ू और उरेन डाल दूँगी। और ये आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे ना कि कितना ज़्यादा यहाँ पर गट्टी पड़ी हुई है, जो होती है ना लेंटर डालने में काम आती है, तो वही है रोड़ी। सो अभी हमारे घर में उस वाले घर में काम लगा था तो बस वही पड़ी है अभी, रखने की जगह नहीं थी तो यहीं पर रखी है। सो अभी जो है तो मैं उरैन डाल देती हूँ। तो आप लोग देख रहे हैं कितना ज़्यादा खुदा हुआ है मेरे गेट के बाहर। तो यहाँ पर ना रात में ना जानवर बैठते हैं, तो बस इस वजह से यहाँ पर खुद जाता है। सो अभी ना आठ दस दिन हो गए मुझे, आठ दस यहाँ पर गोबर से लिपाई की हुए। तो अभी ना आज तो मंगलवार है तो आज तो लीपूँगी नहीं, और कल बुधवार है तो कल ही लीपूँगी, क्योंकि ना हमारे यहाँ मंगलवार, शनिवार, बृहस्पतिवार को लिपाई नहीं करते हैं गोबर से। किसी किसी के यहाँ नहीं मानते, हमारे यहाँ मानते हैं। सो अब बस अभी जो है तो उरैन डाल देती हूँ और इसके बाद जो है तो जा कर के मुझे नाश्ता भी बनाना है। झाड़ू मेरी लग चुकी है सब जगह। सो अभी देखिए जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है तो मैं आज बना रही हूँ नाश्ते में रवा का हलवा। सो यहाँ पर रवा मेरा अच्छे से भुनने वाला है। सो बस यहाँ पर रवा अच्छे से भुन चुका है। सो अभी डाल देती हूँ पानी। सो ये देखिए, और पानी इतना डालूँगी, मैं ज़्यादा गीला नहीं बनाती हूँ रवा के हलवा, क्योंकि ना ज़्यादा गीला मुझे पसंद नहीं है ना मेरे बच्चों को ना इन्हें। सो इस वजह से हम सूखा सूखा ही बनाते हैं। सो बस इसमें यहाँ पर देखिए कितना ज़्यादा फैल चुका है। अगर भूनती हूँ ना रवा तो थोड़ा बहुत गिर ही जाता है, तो बस इस वजह से। तो अभी देखिए रवा वो हलवा जो है तो मेरा बन चुका है और एक साइड मैंने चाय भी बना ली है, तो चाय थोड़ा पक रही है अभी। तब तक मैं प्लेट वगैरह निकाल कर बच्चों को बच्चों के लिए डाल दी हूँ हलवा कटोरियों में और प्लेट में। सो अभी जो है तो मेरी आ, मेरी चाय भी बन चुकी है। सो बस चाय डाल देती हूँ अपने लिए बस, और इनके लिए दो लोगों के लिए ही मैंने चाय बनाई है।
सो दोस्तों नाश्ता बन गया है। सो आप लोग भी आ जाइए नाश्ता करने के लिए। <clears throat> ये देखिए, और गला ना पता नहीं क्या हो जाता है, कभी कभी बैठ जाता है। सो आ जाइए हलवा और चाय पीने के लिए और हलवा खाने के लिए। सो मैं बच्चों को दे देती हूँ। सो चलिए आप लोग भी।
सो बच्चों को मैं चाय नहीं देती हूँ क्योंकि ना गर्मी ज़्यादा हो रही है तो हम दोनों के लिए हो जाती है। और अभी देखिए मैंने नहा लिया है और अभी ना टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह। सो यहाँ पर ये लौकी है तो मैं इसकी इसका जो है तो आ, कोफ्ते बनाऊंगी इसके। सो अभी इसे मैंने अच्छे से छील लिया है और इसे ना मैं दो टुकड़ों में काट कर काट लूँगी और इसे जो है तो धुल लूँगी और धुल करके फिर अच्छे से कद्दूकस करके और फिर बनाऊंगी आज कोफ्ते, क्योंकि ना लौकी खाली लौकी भर बनाते हैं तो कम अच्छी लगती है। और इसके ना मुझे कोफ्ते बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं तो बस कोफ्ते ही बनाऊँगी। सो सो अभी जो है तो कद्दूकस कर ले रही हूँ और पता है ये इतनी बड़ी लौकी है तो मैं इतनी पूरे के ही कोफ्ते बनाने वाली हूँ क्योंकि ना जैसे बनाती हूँ तो थोड़ा बहुत बच्चे भी खा लेते हैं, पकौड़ियाँ हम लोग भी खा लेते हैं। सो इस वजह से मैं पूरे ही कद्दूकसूँगी कद्दू कर, कस करूँगी, सॉरी। और बस इसके फिर पकौड़े बनाएँगे। तो चलिए फिर पहले मैं कर लेती हूँ कद्दूकस। और ये जो चिक्कल है तो इनको डाल दूँगी बाहर, सो गाय खा जाएँगी, लड़ौरी है, जब भैंस रहती थी हमारी तो अभी तक बनी हुई है वो। सो अभी आ गई हूँ किचन में और यहाँ पर कढ़ाई रख दी है मैंने गर्म होने के लिए और अभी निकाल रही थी बेसन। सो बेस, बेसन को ना मैं छा, छान कर ही रखती हूँ डिब्बे में भर कर रखती हूँ छान कर। सो कढ़ाई गर्म हो रही है तो यहाँ पर बेसन बेसन मैं अपने हिसाब से डाल लूँगी जितना मुझे चाहिए। और आप लोग कम बना रहे हो तो कम बेसन डालिए क्योंकि ना कम ही लगता है इसमें बेसन। और साथ में मैंने नमक भी डाल दिया है। और कोफ्ते ना सभी लोग बनाते हैं, ऐसा तो है नहीं कोई बनाते नहीं, कोई ना बनाता हो, हम, मैं तो बनाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए कढ़ाई जो है तो गर्म हो चुकी है। और पता है लौकी की सब्ज़ी से ज़्यादा अच्छे तो कोफ्ते लगते हैं ना, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो तेल डाल दिया गर्म होने के लिए और अभी जो है तो मसाले इसमें डालूँगी। सो सो इसमें जो है तो कस्तूरी मेथी पहले थोड़ा सा डाल देती हूँ और थोड़ा सा डालूँगी गरम मसाला हल्का सा। गरम मसाला ना मैंने घर में ही बनाया, उस दिन आपको दिखाया था ना धूप में सूखने के लिए छोड़ा था, तो घर में गरम मसाला भी बनाया और, और लाल मिर्ची पाउडर भी मैंने घर में ही बनाई है, बनाया है। क्योंकि ना उस दिन जब मैं आपको दिखा रही थी मिर्ची के डंठल तोड़ रही थी तो फिर उसी रात को मैंने ये लाल मिर्ची पाउडर बनाया है। और ये ना बहुत तीखी मिर्ची है तो थोड़ा कम ही डालूँगी और वरना ज़्यादा तीखा हो जाता है तो फिर बच्चे नहीं खा पाते और गरम मसाला घर का बना है तो इस वजह से फिर मैं कभी कभार डाल देती हूँ क्योंकि ना बहुत अच्छा खुशबू आ रही थी, बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी, सॉरी। सो अभी जो है थोड़ा सा गरम मसाला, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाला है इसमें और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो ये सारी चीज़ें डाल करके अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और जब तक मेरा एक साइड तेल गर्म हो रहा है तो चलिए मिला लेते हैं पहले इसे अच्छे से। सो इसे अच्छे से मिला लिया है मैंने और तेल भी मेरा गर्म हो चुका है तो अभी इसमें मैं डाल देती हूँ ये कोफ्ते और और इन्हें ना अच्छे से पकाऊंगी और तेल में थोड़ा ज़्यादा ही डालती हूँ फ्राई करने के लिए, क्योंकि ना जैसे कम तेल डालो तो पकने में भी थोड़ा टाइम लगता है और अच्छे से पक भी नहीं पाते, तो इस वजह से मैं थोड़ा ज़्यादा ही तेल डालती हूँ। सो ये ना अच्छे से बढ़िया से पक भी जाते हैं और अच्छे से करारे करारे ही बनेंगे। सो ये देखिए इन्हें मैं अच्छे से चला देती हूँ पहले। हल्के हाथों से चलाना होता है क्योंकि ना गिरे ना, और ये ना लौकी ताज़ी थी तो इसमें ना बिल्कुल से पानी नहीं लगा और इसमें इतना खुद ही पानी निकलता है लौकी में, है ना। सो बेसन अपने आप से गीला हो जाता है, नमक डालो तो बस। सो यहाँ पर जो है तो मैं ये पकौड़े पकौड़े, ये कोफ्ते कोफ्ते जो है तो निकाल लूँगी अभी थाली में, ये मेरे पक चुके हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग कटोरी में जो है तो मैंने प्याज और लहसुन अदरक का पेस्ट रखा हुआ है पीली वाली कटोरी में। सो ये ना कटोरी हमारे यहाँ चाय में ही निकली थी, जो चाय के पैकेट आते हैं उसी में निकली थी। तो ये देखिए, ये ये वाले कोफ्ते जो है तो निकल गए हैं। अभी आकृति हैं इधर, सो बस वो आएँगी थोड़ी देर में। देखो बच्चों को तो लगता ही है थोड़ा सा ना गैस चूल्हा के ऊपर गिर गया था बेसन, तो फिर मैंने उसे हटाकर थाली में ही रख लिया कि कोई ना अभी साफ़ ही है गैस। सो अभी देखिए, ये देखिए कितना सारा मैं तेल डालती हूँ और मुझे ना इसी तरह से इन्हें ना पकाने में सही लगता है, ये अच्छे से पक जाते हैं। सो अभी ये भी पक गए हैं, सो अभी मैं निकाल लूँगी इन्हें भी और ये सारे इसी तरीके से बना लूँगी। सभी लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं, मैं इस तरीके से बनाती हूँ, सो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और पता है हमारे मायके में नहीं ये बनते हैं, क्योंकि ना मेरे मायके में ये नहीं बनते, ना कोई बनाता है, और मैंने भी नहीं एक भी बार वहाँ पर जाकर ट्राई किया। सो मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो यहाँ पर देखिए तेल तो गरम वैसे भी था और आधा तेल मैंने कम कर लिया था, तो इसमें मैंने मेथी दाना और हींग और एक लाल मिर्च पाउडर डाला था, वो लाल मिर्च खड़ी वाली डाली थी, सॉरी। और इसके बाद जो है तो प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ और इसे अच्छे से भून लूँगी। और यहाँ पर देखिए जो कोफ्ते बनाए थे थाली में बेसन लगा हुआ था, तो उसी में मैंने हाथ धुल लिया और वही पानी में अभी इसमें डाल दूँगी को मतलब पकने के लिए। सो ये थोड़ा थिक हो जाता है, जैसे बेसन घुला हुआ है तो उसी को डाल दूँगी तो ग्रेवी थोड़ा थिक ही बनेगी। सो यहाँ पर जैसे कि प्याज भुन गई थी तो अभी जो है तो मैंने मसाले डाले हैं। मसाले में मैंने बस गरम मसाला, हल्दी, मिर्ची, धनिया इतनी चीज़ें ही डाली हैं। और ये देखिए मसाले भुन गए हैं तो अभी जो है तो मैं टमाटर डाल दूँगी। और टमाटर डालने के बाद साथ में मैं नमक भी डाल दूँगी स्वाद के अनुसार। और टमाटरों के साथ नमक डालो ना तो ये टमाटर अच्छे से गल जाते हैं ना। सो बस इसमें नमक डाल दिया और ये टमाटर भी अच्छे से गल चुके हैं, देख सकते हैं आप लोग, एक भी नहीं दिख रहे। और अभी जो है तो पानी डालूँगी। तो पहले ये जो बेसन का घुला हुआ पानी है जो मैंने थाली को खंगाल करके डाल दिया है, और थोड़ा ज़्यादा ही पानी डालूँगी क्योंकि ना बेसन है तो ये ना पानी थोड़ा ज़्यादा पीते हैं ये कोफ्ते, तो इस वजह से थोड़ा ज़्यादा ही डालना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए पानी अच्छे से पक गया है ग्रेवी हमारी, तो अभी जो है तो ये कोफ्ते डाल दूँगी। और पता है कुछ हम लोगों ने खा लिए थे कोफ्ते और कुछ ये बचे हैं, सो ये सब्ज़ी के लिए हो जाएँगे और इतनी सब्ज़ी हमारे एक बार के लिए हो जाएगी और मुझे तो लगता है ये शाम तक के लिए हो जाएगी। सो अभी देखिए ये इसे ना छोड़ देती हूँ पकने के लिए। सो ये देखिए ये अच्छे से पकने लगी और मैंने ना गैस चूल्हा ना नीचे उतार के रख लिया था क्यों ना आज पैरों में दर्द हो रहा था, इस वजह से मैंने फिर चूल्हे को चूल्हा को जो है तो नीचे उतार लिया और यहाँ पर गाय के लिए रोटी बन गई है। सो अभी हो गई इवनिंग, तो अभी जो है तो मैं यहाँ पर कर रही हूँ कंघी। सो बालों में तेल डाल रही हूँ और ये बालों में तेल में ज़्यादा नहीं डालते क्योंकि ना इतनी ज़्यादा गर्मी होती है तो ज़्यादा नहीं डालते। तो यहाँ पर तेल डाल के कंघी कर लिया, बालों में रिबन लगा लिए, चोटी बना करके ऐसे दुनगा करके मैंने रिबन लगा ली थी। और बस इसके बाद यहाँ पर ये क्लिप लगा लूँगी, जैसे थोड़ा बहुत बाल कटे हैं ना तो वो आ जाते हैं आगे तो बस इससे नहीं आएँगे। और यहाँ पर जो है तो मैंने कंघी कर ली और नारियल का तेल है। तो अभी ना बता बता रही हूँ आपको, सब्ज़ी ना आज किसी, आज मैंने बस खाना खाया, बच्चों ने भी नहीं ज़्यादा खाया क्योंकि ना उन्होंने पकौड़ी खा ली थी और आज अंश के पापा ने तो बिल्कुल भी नहीं खा, खाया है क्योंकि ना वो बोल रहे थे आज मैं व्रत रखूँगा। सो बस उन्होंने तो बिल्कुल भी नहीं खाया तो सब्ज़ी पूरी रखी हुई है। तो यहाँ पर थाली में मैंने पानी डाल दिया ठंडा वाला और इसी के ऊपर जो है तो सब्ज़ी रख दूँगी और जो ये छन्नी है जाली, सो इसे ढक दिए मैंने। सो अभी देखिए इवनिंग हो गई, आकृति यहाँ पर खाना खा रही थी तो उसी के साथ में ये आ, खाना खाने के टाइम पे अंश के पापा जो है तो ये मोमोस लेकर आ गए थे। सो बस बच्चों को मैंने मोमोस दे दिए हैं और आकृति तो खाना ही खा रही थी पर ये लेकर आ गए तो मैंने कहा पहले ये खा लो वरना ठंडे हो जाएँगे, ये देख सकते हैं आप लोग। सो बस ये बच्चे ये मोमोस खा लेंगे। सो मोमोस सो आप लोग भी आ जाइए दोस्तों और आज का मेरा वीडियो यहीं तक है। अगर आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय, कल मिलूँ।